नमस्कार दोस्तों, पिछले हिंदी वीडियो टुटोरियल में हम लोगों ने देखा था कि हम लोगे के मास्टर पेज को कैसे बनाएं, इसी के नेफ्ट वीडियो के अंदर हम लोग आज देखेंगे कि हाइपर लिंक्स को मास्टर पेज के अंदर कैसे यूज किया जाता है, तो सबसे पहले हमारे पास चार प्रकार के पेजेज हैं, होम, अबाउट, कॉन्टेक्ट और प्राइवेसी, देखिए मास्टर पेज के अंदर हम लोगों ने कुछ लिखा था, इसमें लिखा हुआ है वेबसाइट लोगो हिया, उसके नीचे जस्ट है होम, अबाउट, कॉ लेंगे वेबफोर्म, एक्चुली, जो मास्टर पेज होता है, वो कभी भी ब्राउजर के उपर रन नहीं होता है, तो हम लोगों को क्या लेना पड़ता है, वेबफोर्म, सिर्फ वेबफोर्म ही होता है, जो की ब्राउजर के उपर रन होता है, बाद में हम लोग हैंदलर क के बारे में भी आप लोगों को बताएंगे कि handlers कैसे बनाए जाते हैं और वो रन कैसे किए जाते हैं तो आज के इस इंदी वीडियो टोरियल में हम लोग देखेंगे कि जो hyperlinks होते हैं उनको हम लोग webfm से कैसे connect करते हैं और master page के अंदर हम लोग hyperlinks को कैसे लेते हैं तो यहां हमें जरुरत है webforms की अभी हम लोगोंने contact के लिए भी एक page ले लिया है contact जिसका webform का जो extension है वो क्या है .aspx solution explorer के अंदर आप लोग देख सकते हैं कि हमारे पास about.aspx है contact.aspx है, home.aspx है यह तीन प्रकार के तीन pages हैं जो की webforms है और एक single master page है जिसका नाम जो है वो start.master है तो हम लोगोंने तीन pages जो है webform के लिए है और एक page हमारे पास master page का है तो अभी हमने contact का page तयार किया है अभी हम लोग add करेंगे privacy का page webform privacy.aspx इस webform का जो extension है वो aspx है जो की master page से inherit हुआ है देखिए जो second content plus holder है हम लोगोंने उसके अंदर h2 tag लगाया है heading के लिए ताकि यह policies के बारे हम लोग यहाँ पे लिख सकेंग देखिए हम लोग यहाँ पे content plus holder के अंदर ही लिख रहे है लेकिन वो webform है ध्यान रहे master page के content plus holder में हम लोगों को कुछ भी write नहीं करना है हम लोगों को जो लिखना है वो कहाँ पे लिखना है webforms के अंदर master page यह देखिए मैंने master page लिया इसके content plus holder में मैंने कुछ भी नहीं लिखा ध्यान रहे आप लोगों को भी master page के content plus holder में कुछ नहीं लिखना है जहां मैंने home लिखा हुआ है मैं वहाँ पर एक hyperlink लूँगा actually मैं hyperlink का क्या उपयोग होता है वो मैं भी आप पे सामने दिखाऊंगा hyperlink का मतलब होता है जब हम लोग इस पे click करेंगे तो जो page इससे link होगा वो उसी page पे चला जाएगा ठीक है तो हम लोग यह कहेंगे कि वो उस पे navigate हो जाएगा hyperlink की property में जाते हैं right click करके आप property को select कर सकते हैं या property window को आप लोग view में जाके select कर सकते हैं अभी हमने navigate URL एक property इसकी लिए है और मैंने home जो text है उसको hyperlink है उसको किसे add कर दिया home.aspx से इसी परकार मैं इस home.aspx को copy कर लूँगा और यहाँ पे मैं इसको paste कर दूँगा और इसकी text और navigate जो URL प्रोपर्टी है मैं उसको change कर दूँगा यहाँ पे about का page मैं लिख देता हूँ about तो यहाँ पे as a label वो about लिखा हुआ आ जाएगा और इसका जो navigate URL है वो किस से जोड़ दूँगा about के page से इसी तरह जो बाकी जो other pages है मैं उनको भी किस के साथ जोड़ दूँगा contact के page से और privacy के page से जो contact का hyperlink है वो ही copy जो किया हुआ था hyperlink वो ही paste कर देता हूँ यहीं पर भी text में contact लिख देता हूँ और hyperlink ठीक है तो privacy के लिए भी मैं same hyperlink वो जो copy किया हुआ था वही यहीं पर paste कर देता हूँ और इसका जो text और navigate URL प्रोपरटी है वो भी change कर देता हूँ privacy मैं आपको दुबारा यहीं पर repeat कर रहा हूँ कि master page के जो मैंने लिखा हूआ start.master page आप देख सकते हैं इसके मैंने content plus holder के अंदर कुछ भी write नहीं किया है master page का मतलब भी होता है कि हम लोग एक outer structure तयार करते हैं जिसे हम लोग layout कह सकते हैं जिसका मैंने header बनाया है जिसमें लिखा हुआ है website logo हो यह navigation bar जिसमें home about contact privacy हैं और नीचे एक footer है जिसमें मैंने dot programming लिखा हुआ है देखिए यह रहे तो master page के यह content plus holder है जिसमें मैंने कुछ भी नहीं लिखा है और जो other waveforms हैं उनके content plus holder में ही लिखा जाएगा बाकी other में नहीं लिखा जाएगा क्यों? क्योंकि हमने एक layout तयार कर लिया है master page से और यह जितने भी page हमारे सामने है about है, contact है, home है, privacy का जो page है वो किसे ही नेरिट है? master page से मैंने वो checkbox जो है start page सेलेक्ट कर दिया है और मैं इसको browser के उपर run करने चाह रहा हूँ आप देखिए कि जो master page है उसका जो layout है वो fix रहता है जिसमें welcome logo here home और जो footer part है dot programming dot blogspot dot com जिस पे लिखा हुआ है वो change नहीं होगा ठीक है? change क्या होगा? जो middle part है जैसे मैंने home पे क्लिक किया तो home का content आ जाएगा about पे क्लिक करूँगा तो about का pages आ जाएगे contact पे क्लिक करूँगा तो contact का जाएगा as usual अगर मैं privacy पे क्लिक करूँगा तो privacy का page आ जाएगा ओके? देखिए जो आपके URL है इसमें लिखा हुआ है localhost colon 48480 ये जो है वो socket है IP address प्लस port number आगे आपका page है home.aspx ये जो default page मैंने set किया था right click करके page के उपर solution explorer के अंदर वो यहाँ पे page आप लोगों को दिखाई दे रहा है कुछी देर में आप लोगों के सामने आपका जो home.aspx है वो run होगा जिस पे आप लोगों को header पार्ट दिखाई देगा navigation देखिए और footer भी दिखाई दे रहा है जब मैं about पे click करूँगा तो about का page यहाँ पे आजाएगा about page ऐसे ही अगर मैं contact का contact पे click करूँगा तो contact वाल आ जाएगा contact page लेकिन देखिए यहाँ पे उपर का जो पार्ट है website logo higher और navigation बार है जैसे home about contact privacy और नीचे का footer पार्ट चेंज नहीं हुआ है बस middle पार्ट जो है वो चेंज हो रहा है और आपका URL जो है वो चेंज हो रहा है तो दोस्तों master page इसलिए यूज करते हैं ताकि हम लोग एक page का layout तैयार कर सके दुबारा दुबारा कोई content ना लिखना पड़े so thank you धन्यवाद